Uttarkashi में बन रही इस सुरंग में फंसी हैं 40 मजदूरों की जिंदगी। आखिर कैसे चल रही होंगी इनकी सांसें? क्या चल रहा होगा उनके मन में? क्या सोच रहे होंगे सुरंग के अंदर फंसे ये 40 मजदूर? कैसे अपनी जिंदगी बचाने और सुरंग से बाहर आने के लिए अपने हाथ पैर मार रहे होंगे? क्या सब सही सलामत सुरक्षित होंगे भी या नहीं? ये सब ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब हर कोई जानना चाहता है। आप इस सुरंग को देखकर ही अंदाजा लगा सकते हैं कि अंदर मंजर कैसा होगा। सुरंग के अंदर फंसे लोगों से बातचीत की जा रही है। Dehradun से तकनीकी टीम भी आई है। लेकिन देखना ये होगा कि आखिर कब तक ये सफल हो पाएंगे। NDRF और SDRF की टीमों का रेस्क्यू ऑपरेशन भी जारी है। जिंदगी से जद्दोजहद कर रहे लोगों को सकुशल निकालने के लिए प्रयास लगातार जारी हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस घटना की पल पल की जानकारी ले रहे हैं। CM Pushkar Singh Dhami ने बताया कि सभी लोग सकुशल हैं।
माननीय प्रधानमंत्री जी लगातार श्रमिकों की कुशलता के लिए लगातार जानकारी ले रहे हैं, लगातार वो चिंता उन्होंने व्यक्त की है और पूरे घटनाक्रम को मैंने आदरणीय प्रधानमंत्री जी को बताया है और हम लोग पूरी तरह से इस घटना को नज़दीक से देख रहे हैं और मैं स्वयं वहाँ गया भी था। प्रभावित जो परिवार के परिजन हैं उन सब से भी मैंने बात की है, जो श्रमिक भाई अंदर हैं उनके पारिवारिक जनों से भी बात हुई है। सभी वहाँ पर कुशल हैं और जो ह्यूम पाइप इत्यादि हैं, टेक्निकल टीम उसको असेंबल्ड करने में लग गई है और जो भी समय लगेगा जल्दी से जल्दी जो है कुशलता उनकी कुशलता से बाहर आ जाएं, इसी काम में हम सब लोग लगे हुए हैं और मुझे लगता है कि अभी सभी सकुशल हैं और लगातार उनको भोजन सामग्री और पानी और साथ में ऑक्सीजन की सप्लाई हो रही है। सभी लोग लगातार उस पर नज़र बनाए हुए हैं।
सर, ऑपरेशन काफ़ी तेज़ी से चल रहा है, कुछ कुछ थोड़ी सी दिक्कतें भी आ रही है, लेकिन उसको भी पूरा किया जा रहा है। लेकिन सर, अगर कुछ और ज़रूरत पड़ेगी तो क्या भारत सरकार से आप बात करेंगे सर कि?
नहीं, भारत सरकार से लगातार बात हो रही है। माननीय प्रधानमंत्री जी स्वयं सारी घटना को नज़दीक से देख रहे हैं, जानकारी प्राप्त कर रहे हैं और जहां भी जिनको निर्देश होने हैं वहां से हो चुके हैं। और हमने ये भी कहा है कि चूँकि टनलों का काम हमारे उत्तराखंड में बहुत ज़्यादा है, जगह जगह पर टनल बन रही है, इसलिए निकट भविष्य में हम जितनी भी टनल बन रही है उनकी भी सभी की समीक्षा करेंगे एक बार की सभी टनलें किस प्रकार से सुरक्षित तरीके से आगे भी जो है उन पर काम चले और सुरक्षित तरीके से उनका निर्माण हो, क्योंकि आने वाले समय में ये चुनौतियाँ हमारे सामने आनी भी हैं और कभी इस प्रकार की घटना होती तो उसके लिए भी त्वरित रूप से जल्दी से जल्दी सहायता मिल जाए, जल्दी से जल्दी उनका समाधान हो जाए।
12 तारीख को उत्तराखंड के उत्तरकाशी में बन रही यमुनोत्री नेशनल हाईवे सुरंग धंस गई, जिसमें करीब 40 मजदूर फंसे हुए हैं। NDRF और SDRF की टीमों के द्वारा इन लोगों तक ऑक्सीजन और खाना भी पहुंचाया जा रहा है. लगातार इनसे संपर्क भी साधा जा रहा है, लेकिन कब तक, ये बड़ा सवाल है. इन लोगों की सलामती के लिए यहाँ पूजन भी करवाया गया है.
अंदर का मामला यह है कि थोड़ा वहाँ पे बाहर मंदिर थोड़ा बना है, शनिवार को वहाँ पूजा करता हूँ और निकल जाएंगे। मामला है कि सुरक्षित हैं और निकल ही जाएंगे बाहर।
तो आप किस लिए गए थे?
हैं?
अंदर आप किस
नहीं, अंदर नहीं गए, मैं यहीं पे गए, बाहर पीछे है ना मंदिर थोड़ा, तो थोड़ा पूजा की मैंने बस। अंदर थोड़े गए, अंदर थोड़े जाता मैं।
करके आपने क्या?
मैं पूरा बाहर के श्रीफल फाड़े, जन्नी जुन्नी चढ़ाई, भगवान की कृपा हो जाए, ये सुरक्षित बाहर।
इसी बीच सरकार ने इस हादसे की जांच के आदेश दिए हैं. उत्तराखंड सरकार ने सुरंग दुर्घटना की जांच के लिए मंगलवार को 6 सदस्यीय विशेषज्ञ समिति का गठन किया है.